या है पेका? ओके, तो नाम में पेका है तो इसके पास पेका हो नहीं वाला है जितना मुझा आइडिया है वेलकम बैक बॉइज, हम लोग आज खेलने वाले क्लैश रोयाल हम लोगों को एकदम चुल भरी सी आइडिया दी है हमारे सस्क्राइबर्स ने और बहुत सारे सस्क्राइबर्स है, वो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, सब लोग बोल रहे है, पिक काड यूज़ करके डेक बनाओ, और वो डेक यूज़ करके जीत के दिखाओ, बैंडी, तो चलो भाईयो, आज के इस वीडियो में हम लोग यूज़ करने वाले हैं, एपिक काड तो हमारे पास सबसे डेंजर नर्फ मिला हुआ काड है, जाइंट स्केलेटन को जो नर्फ मिला है भाई, इस वेसे इतना दाद हे हलफूल ने होने वाला, तो चाइंट स्केलेटन यूज़ करने वाले हम लोग, हंटर को भी नर्फ मिला है, तो हंटर को भी हम लोग यूज़ करने वाले हैं, क्यों ना यूज़ करें, वो एपिक में आता है दोस्तो, नाएक्स वण, आपके स्क्रीन पे जो काड्स दिख रहे हैं, उसमें से मैं अटेकिंग काड्स स्यूज करने वाला हूँ, गॉबलिम बैरल, पॉईजन, और वाल ब्रेकर, भाई बस, इससे ही मुझे डैमेज निकालना है, वी विल ट्राइवर बेस टूबीन, हम लोग है अभी के लिए, चार आदर नोसन नब्बे पे, आप सोच रहों कि मैं उपर क्यों नहीं जा रहा, मैं उपर जा रहा, वापिस नीचे भी आ रहा हूँ, ऐसा सीन है, ठैंक्स ओलोट भाईयो, आपकी इस पॉजिटिव सपोर्ट के लिए, चलो हमारा पहला मैच हो गया शुरू, और भाईयो, हमारा मैच में हो चुका है, तो पहला बंदा आया है, पेका, ओके, तो नाम में पेका है, तो इसके पास पेका हो नहीं वाला है, जितना मुझे आइडेया है, तो बंदा कुछ मतलब मूव दोः कर रहा, बेंडित, तो बेंडित दिखी है, मेगा नाइट भी दिखेगा थोड़ी देर में रुको भायो बस बस मेगा नाइट के लिए तायर हो जाओ तो ओके तो नाइट जाला उसने तो मैं बेबी ट्रैक करूँगा एकदम पीछे और उसके नाइट को वाउ तो जबर्दस्त यहाँ पर मेरे ख्याल से हंटर संबाल लेगा अपोजित लेन को जबर्दस नाइस लीड़न हंटर थैंक्स लॉट तो बेबी ट्रैकें सरवा कर जाएगा हंटर का एक हीट एक भीन हीट मिलेगा मुझे मेरे ख्याल से नाइस वन तो मैं स्केलिटन जाइंट को यूज करके दोनों को एक साथ लूँगा जबर्दस नाइस वन तो अभी देखो मैं काउंटर पुश कैसे करूँगा जैसे ब्रीज को क्रॉस करेगा मैं बेबी ट्रैक चलो उसका पूश तो नहीं है आ रहा है हमारे तरफ जबर्दस तो मैं होल्ड करूंगा अभी क्या है उसके पास बैंडित बैंडित हाथ में रहेगी मेरे खाल से उसके अभी तो वाल ब्रेकर स्प्लीट करेंगे क्योंकि कुछ भी नहीं किया ना तो बहुत साइड डैमेज ठेंक्स अलोट ठेंक्स ठेंक्स अलोट बंदा डैमेज खा रहा है मुझे निया आइडिया क्या कर रहा है बंदा मैं एकदम पीछे डार्क क्रींस करूंगा और होल करेंगे लेट्स होल्ड इट ओके तो मुझे लगा था बंदा ओफलाइन गया है पर नहीं पेका वाव पेका पेका नाम में पेका तो पेका होना ही चाहिए था जितना मुझे आइडिया है और यहाँ पें पॉईजन करूंगा थोड़ी देर में क्योंकि इसके पास इलेक्टर विजर् लेट्स और मेरे खाल से हंटर अरे मैंने एकदर पीछे नहीं करना चाहिए था और जबर्दस्त बैंडित बैंडट बैंडित बैंडट बैंडित बैंडित है जो हमारे लिए खत्रा है अब ही के से लिए चलोまぁ थन्यस वान तो अभी 3 यह देखो बंदा हस रहा है मुझे न नाइस वन बंदा खुश तो है ना सामने वाले बस उतना ही काफी है वापीस हम लोग पीछे बेबी ड्रैक करेंगे और जाइंट स्केलिटन के मुझ के उपर सब को खीचेंगे जाइस वन और हंटर चलो देखते हैं क्या होता है यहाँ पर मेरे ख्याल से यह पुश कहीं पर जाने वाला बंदे का कि जबरदस उसने अभी-अभी जैप वेश्ट किया और जैप करने का फाइदा उसको दिखाता हुमें और भाई यहाँ पर गुड़ गेम हो चुका है बंदे के साथ क्यूंकि वहाँ पूश नहीं रोप पाएगा लेट्स गो हमारा पहला मैच हो गया नाइस वन हंटर अंटर में कुछ काम नहीं किया मेरा और टावर डाउन यार मेरे पास लॉग भी नहीं है रहे लॉग होता तो मैं कुछ तो कर पाता लॉग जैप ऐसा बोल रहा हूं तो भाईयो एक लॉग कार नहीं इस वह से में हार गया फुटिमेटली पर चैलेंज होत है एपिक काड यूज करना है तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वाला मैच अप और भाई देखते हैं क्या सीने तो चलो भाईयो यहाँ पर हम लोगों के धाया उड़ चुकी है गलत इतना गलत क्यों है तो भाईयो थैंक्स तो लोट फो वाचिंग इस वीडियो मुझे पहला लॉबी में आने दो और जिन्हों ने भी यह एपिक चैलेंज का कमेंट किया था तुम लोगों को नींद नहीं आएगी सालो मेरे बाट ट्रॉफी बाइनस हुए आपके वज़े से तो भी कुछ नही छो फिर मिल देने का लुब रुमे, पीसाओ।